लोगों कहीं कट गया है फट गया है या फिर टाका पड़ा है और चाहते हैं वहाँ पे इंफैक्शन नहों बैक्टेरिया तो आप लोग टी बैक्ट वाइंटमेंट का इस्तेमाल करें यह एंटी बायोटिक लिए वीडियो को शुरू करते हैं और अंत तक बने रहे हैं और प अपसित करने वाली हैं वाइंटमेंट presented to sound के बारे में जोगी बहुत हीा अच्छा वायटमेंट है टी बैक्ट वाइंटमेंट呢 éle देखर तो समझी गया होंगे जोगी बहुत ही बाहाँ अच्छा है पांच ग्राम का फाइल होता वह एंटी बायोटीक है और और वह कहीं भ लाल लाल आपको निकल गया है और वहां पे घाओ की तरह निकल गया है और वहां पे नोच भी रहा है तो आप लोग वहां पे इस्ता इस्तमाल कर सकते हैं और recurring oils कभी कभी होता है दारी सेव करने के बाद छोटा छोटा निकल जाता है उसके उपर फिर पिला पिला आ जाता है जिसको infection करते तो उसमें भी इसका इस्तमाल कर सकते है और बड़ी में हर जगा पे अगर हो जाए तो इसका इस्तमाल कर सकते है एक्टेयल इंफेक्शन में यह बहुत ही अच्छा काम करता है चलिए आप लोगों को दिखाते आखे टीबेक्ट वाइंटमेंट होता कैसा है यही है मुपीरोसीन वाइंटमेंट 5 ग्राम का जो टीबेक्ट के नाम से भी बहुत ज़्यादा फेमस है जो एंटिबायोटिक वा दोस्तों यह देखे 5 ग्राम का फाइल है तो इतना ही छोटा है और यह जो है यह यह टीना का है जिसके कारण एक इससे दिक्कत होता है यह अगर संभाल करा आप नहीं रखेंगे तो यह बहुत जगह से पचक जाता जिसके कारण क्या होता धक्कन खोलेंगे तो अपने आप यह बाहर निकलने लगता है हम दिखाएंगे मेरे पास हाई है और जी एसके कंपनी ने इसे मैनुफेक्चर किया उसका ट्रेड मार्क देख सकते हैं आप लोग दोस्तों अभी आप लोगों ने देखा टी बैक्ट वाइंटमेंट मूप्रो कोईन वाइंटमेंट जो की 2% है उसमें मिला हुआ 5 ग्राम का फाइल है 113 रुपया 62 पैसा उसका प्राइस है लेकिन उसके साथ एक दिक्कत है तीन का जो डबा है वो अगर पचक जाए तो हो सकता है कि उसमें से आप बीना दवाय हुए अपने आप अंदर से वाइंटमेंट निकलने लगता हम साइड में अब उसका वीडियो एड कर देंगे आप लोग देख लिए कैसे पचक जाता हूँ चेहरा पर एक्टिनी कभी-कभी ऐसा होता है कि इसका मूह नहीं रहता मतलब वहां से पते नहीं चले यह फूट के अंदर से बाहर कैसे निकलेगा तो वहां पर भी इसका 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 इसक किया है और जेनरली आप देखते होंगे ना कहीं भी कट जाए या फट जाए या टाका पड़ा हो या न भी पड़ा हो तो डॉक्टर उस पट्टी खोलने के बाद आपको यह वाइंटमेंट देते ही देते है कि लिजिए इसे लगाईएगा बहुत जल्द आपका घाव भी भर जाएगा और कोई infection भी नहीं होगा तो यह जनरली आप लोग जानते भी होंगे अगर हमारी वीडियो अच्छे लगी तो लाइक करे और चैनल को सब्सक्राइब करे और कोई भी दवास related क्यूरी हो या कुछ भी पूछना होता आप लोग हमसे comment करके पूछ सकते हम आप को जल्द से जल्द उत्तर देंगे thanks for your time